Krishna, welcome to our channel the bay of law. इस वीडियो में हम लोग Attachment before judgment की बात करेंगे। अब अगर आपने इससे पहले अरेस्ट बिफोर जजमेंट वाली वीडियो देखी होगी या उस कंसेप्ट के बारे में जानते होगे तो ये जो कंसेप्ट है बहुत ज़्यादा सिमिलर है अरेस्ट बिफोर जजमेंट जैसे, ठीक है। कुछ ही चीज़ें हैं जहाँ पे अलग है, वरना मोस्टली ये सिमिलर ही है। अगर आपको वो टॉपिक पता है तो this topic is nothing for you, ठीक है। अब अटैचमेंट का मतलब क्या होता है? अटैचमेंट मतलब ये होता है कि प्रॉपर्टी को सीज करके रख लेना। नॉर्मली सिविल केस में ये होता है कि जब डिक्री पास हो जाती है तो अगर हमें क्लेम करना होता है डिफेंडेंट के अगेंस्ट, तब हम उसकी प्रॉपर्टी जो रहती है डिफेंडेंट की अटैच करते हैं, मतलब तब कोर्ट अटैचमेंट का ऑर्डर देती है, तब उसकी प्रॉपर्टी सीज करी जाती है। लेकिन ऐसे कुछ सिचुएशंस हैं जहाँ पे कोर्ट जजमेंट पास करने से पहले, डिक्री पास करने से पहले ही कह देती है कि जो डिफेंडेंट है उसकी प्रॉपर्टी अटैच कर लो। इसका मेन ऑब्जेक्ट ये है कि एक तरीके से प्लेंटिफ को अश्योर करना कि देखो फ्यूचर में अगर तुम्हारे फेवर में डिक्री पास भी होती है ना तो तुम्हें किसी तरीके का हार्म नहीं होगा, हम तुम्हारे इंटरेस्ट को पूरा बचा के रखेंगे। कोर्ट ये चीज़ जो है प्लेंटिफ को अश्योर करती है कि डिफेंडेंट का कोई भी एक्शन प्लेंटिफ को हार्म ना करे। अटैचमेंट मतलब ये नहीं होता कि जो प्लेंटिफ है उसे पावर मिल चुकी है, अब मतलब जो प्रॉपर्टी है उसके नाम हो चुकी है, नहीं, ऐसा नहीं होता। अटैचमेंट में ये नहीं होता। हाँ, बस ये होता है कि डिफेंडेंट जो है उसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शन लग जाता है उस प्रॉपर्टी को लेके, ऐसे रिस्ट्रिक्शन लग जाते हैं जिससे कि प्लेंटिफ का जो इंटरेस्ट है वो हार्म ना हो। अगर मैं आपको एकदम साफ साफ अक्षर में बोलूँ तो इसमें बस यही है कि अगर प्रॉपर्टी अटैच कर ली जाती है तो इसका मतलब अब जो है डिफेंडेंट जो है मतलब उस प्रॉपर्टी को एलिनेट नहीं कर सकता, ठीक है। एलिनेट मतलब अलग नहीं कर सकता, बेच नहीं सकता, मतलब डिस्पोज ऑफ नहीं कर सकता। एक तरीके से उसे सिक्योर रखेगा जिससे कि इन फ्यूचर अगर प्लेंटिफ के फेवर में डिक्री अनाउंस होती है तो प्लेंटिफ का जो क्लेम है उस प्रॉपर्टी के थ्रू सेटिस्फाई कर सके। अरेस्ट बिफोर जजमेंट में ऐसा था कि जो डिफेंडेंट था वो ज़्यादा स्मार्टली एक्ट कर रहा था, अपने इंटरेस्ट को बचा रहा था और प्लेंटिफ के इंटरेस्ट को डेंजर में डाल रहा था, मतलब वो कोर्ट के जुरिस्डिक्शन से बाहर जा रहा था या कोशिश कर रहा था। सेम यहाँ पे भी यही हो रहा है। डिफेंडेंट क्या कर रहा है, अगर डिफेंडेंट बचने की कोशिश कर रहा है, मतलब खुद को बचाने की कोशिश कर रहा है और प्लेंटिफ के इंटरेस्ट को हार्म कर रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में जो है कोर्ट पहले ही आ जाती है। वरना अगर आप खुद सोचो, अगर क्या कहते हैं कि प्रॉपर्टी डिस्पोज कर देता है, ठीक है, और मान लो कोर्ट इंटरफेयर नहीं करती, अब कल को प्लेंटिफ के फेवर में डिक्री आ भी जाती है तो उसका मतलब ही नहीं बनता। उसका मतलब तो तब बनेगा ना किसी डिक्री का जब वो एग्जीक्यूट हो सके, जब प्लेंटिफ को उस डिक्री का फ़ायदा मिल सके। प्रॉपर्टी है ही नहीं, डिफेंडेंट ने डिस्पोज कर दिया तो क्या मतलब बनता है उस डिक्री का? कोई मतलब नहीं बनता उस डिक्री का। तो ये इस वजह से पावर दी जाती है कोर्ट को। नॉर्मली ये चीज़ सही नहीं है, ऐसे ही नहीं मतलब जो है कोर्ट ये ऑर्डर पास कर देगी कि अरेस्ट कर लो या अटैच कर लो प्रॉपर्टी को, नहीं, बहुत ध्यान देना पड़ता है, बहुत केयर एंड कॉशन के साथ ये पावर को एक्सरसाइज किया जाता है। ऐसा नहीं कि डिफेंडेंट को डराने धमकाने के लिए यूज़ किया जाता है, नहीं, बस प्लेंटिफ के इंटरेस्ट को बचाने के लिए यूज़ किया जाता है।
तो अब हम लोग इसके ग्राउंड्स देखते हैं जो कि रूल फाइव में है, कब जो है कोर्ट ऑर्डर कर सकती है कि भाई प्रॉपर्टी को अटैच कर लो डिफेंडेंट के जजमेंट पास होने से पहले। तो अगर जो कोर्ट को ऐसा लगता है, ठीक है, कि जो डिफेंडेंट है वो अपनी प्रॉपर्टी को डिस्पोज कर रहा है पूरी या फिर पार्ट ऑफ his property, ठीक है, या फिर उस प्रॉपर्टी को पूरी प्रॉपर्टी या अपनी प्रॉपर्टी के कुछ हिस्से को कोर्ट की जुरिस्डिक्शन से बाहर कर रहा है, वो इस पर्पज़ से कर रहा है जिससे कि जो डिक्री है वो एग्जीक्यूट ना हो सके, है ना, या फिर एग्जीक्यूशन को डिले करने के लिए, मतलब इन शॉर्ट जो है प्लेंटिफ के क्लेम को हार्म करने के लिए, प्लेंटिफ के इंटरेस्ट को हार्म करने के लिए अगर ऐसा कुछ कर रहा है, मतलब जिससे कि अपनी प्रॉपर्टी बचा सके, डिक्री एग्जीक्यूट ना हो पाए, है ना, तो इन सब रीजंस की वजह से अगर डिफेंडेंट ऐसा कुछ करता है, जो मैंने आपको दो चीज़ें बताई, तो ऐसा सिचुएशन में जो कोर्ट है वो ऑर्डर कर सकती है कि हाँ जजमेंट आने से पहले जो है डिफेंडेंट की प्रॉपर्टी को अटैच कर लिया जाए।
अब ऐसा नहीं है कि ऑर्डर आ गया तो अब डिफेंडेंट की प्रॉपर्टी अटैच कर कर ही जाएगी, नहीं ऐसा नहीं होता। अब कोर्ट बोलती है या तो आप कुछ मतलब सिक्योरिटी दे दो, है ना, ऐसे उसके सामने मतलब बोलते हैं कि कुछ इतना अमाउंट डिपॉजिट कर दो, अमाउंट किसके इक्विवेलेंट होगा, जितना जो है प्लेंटिफ का क्लेम होगा उसके इक्विवेलेंट होगा, कि मतलब प्लेंटिफ का इंटरेस्ट ना हार्म हो, या फिर इस बात की सिक्योरिटी की जो जिस भी प्रॉपर्टी की बात करी जा रही है उसे जो डिफेंडेंट है प्रोड्यूस कर देगा जब भी कोर्ट मांगेगी। ये सारी कंडीशंस जैसे अरेस्ट के टाइम पे सामने रखा था, सेम उसी तरीके से कंडीशंस जो है डिफेंडेंट के सामने वापस से रखे जाएंगे। डिफेंडेंट अगर एक्सेप्ट कर लेता तो ठीक है, फिर तो नहीं अटैच होता है, ठीक है। और लेकिन अगर डिफेंडेंट नहीं एक्सेप्ट करता और उससे जब कोर्ट बोलती है कि बताओ हम आपके अगेंस्ट जो है आपकी प्रॉपर्टी को अटैच क्यों ना करें जजमेंट से पहले, कुछ भी नहीं करता, तो ऐसा सिचुएशन में क्या करेगी कोर्ट, फिर तो कोर्ट के पास कोई ऑप्शन बचता ही नहीं है। कोर्ट जो है प्रॉपर्टी को अटैच कर लेगी। लेकिन अगर बाद में मान लो जो डिफेंडेंट है वो पैसा दे देता है, ठीक है, जिस पैसे की बात करी गई थी, जितना अमाउंट की बात करी गई थी, तो मतलब जो है प्रॉपर्टी को छोड़ दिया जाता है, ठीक है।
ऐसे में कोर्ट के पास कोई अब ऑप्शन बचता नहीं है, तो कोर्ट क्या करेगी, ऑर्डर पास कर देगी प्रॉपर्टी को अटैच करने का। अटैचमेंट का ही नहीं, कभी-कभी कंडीशनल अटैचमेंट का भी ऑर्डर पास कर देती है। ज़्यादा गहराई में जाने की ज़रूरत नहीं है। कंडीशनल अटैचमेंट ये होता है, देखो नॉर्मली जब अटैचमेंट का ऑर्डर पास करती है तो हम डिफेंडेंट को नोटिस देंगे ना, जिसकी प्रॉपर्टी आप लोग अटैच कर रहे हो, जिसकी प्रॉपर्टी आप सीज कर रहे हो, उसको पास भी तो नोटिस होना चाहिए ना। लेकिन कंडीशनल अटैचमेंट में कोई प्रायर नोटिस की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। इसे हम लोग कंडीशनल अटैचमेंट को हम लोग स्ट्रिक्ट सेंस में अटैचमेंट भी नहीं कहते।
और अगर मान लो जो प्रॉपर्टी है वो अटैच हो चुकी है, लेकिन बाद में जो डिफेंडेंट है वो राज़ी हो चुका है कि मैं इतना अमाउंट दे रहा हूँ, मेरी प्रॉपर्टी को छोड़ दो, तो हाँ कोर्ट छोड़ देती है, प्रॉपर्टी को अटैच नहीं करती। कोर्ट को बस at the end ultimately object तो यही है ना कि प्लेंटिफ का इंटरेस्ट बचाए रखना, तो बस किसी भी तरीके से हो। इस रूल के साथ जो मैंने आपको रूल बताया है, इसके साथ अगर कोर्ट कॉम्प्लाई नहीं करती है, बिना इसके इसको कंप्लाई किए हुए कोई ऑर्डर पास कर देती है प्रॉपर्टी को अटैच करने का जजमेंट से पहले, उसको हम लोग वॉइड मानेंगे। अब कोर्ट को ये पर्टिकुलर ऑर्डर पास करने के लिए, मतलब प्रॉपर्टी को अटैच करने का ऑर्डर जजमेंट से पहले, दो प्रिंसिपल्स का ध्यान रखना होगा, ठीक है। पहला ये कि जो डिफेंडेंट है अपनी प्रॉपर्टी को डिस्पोज करने वाला, अपनी पूरी प्रॉपर्टी को या फिर अपनी प्रॉपर्टी का कुछ हिस्सा, और डिफेंडेंट का जो इंटेंशन है इस प्रॉपर्टी को डिस्पोज करने का वो इस वजह से है कि वो एग्जीक्यूशन में ऑब्स्ट्रक्ट कर सके, ठीक है, एग्जीक्यूशन में हिंड्रेंस क्रिएट करे। किस चीज़ के एग्जीक्यूशन में? जो डिक्री प्लेंटिफ के फेवर में पास होगी उस डिक्री के एग्जीक्यूशन में। भारत टोबैको कंपनी के केस में ये कहा गया कि जब भी कोर्ट ऐसा कोई ऑर्डर पास करती है तो कोर्ट की ड्यूटी है इस बात का ध्यान रखे कि ये जो पर्टिकुलर, अ, पावर है कोर्ट की, प्लेंटिफ इसे इस वजह से ना यूज़ करवाए कि जिससे कि वो सामने वाली पार्टी यानी कि डिफेंडेंट को कोअर्स कर सके, डरा सके, नहीं, इस चीज़ के लिए नहीं यूज़ किया जाएगा इस पावर को। एक और केस देखते हैं, प्रेमराज का केस है। इस केस में क्या होता है कि जस्ट बिकॉज कोई डिफेंडेंट है, ठीक है, वो इस पर्टिकुलर जगह पे रह रहा होता है, उसका मान लो केस चल रहा है, अब वो, वो इस बात की प्लानिंग कर रहा है कि मैं यहाँ के अपनी प्रॉपर्टी बेच के मैं कहीं और पे सेटल हो जाऊँगा, तो अब ये सिर्फ और सिर्फ इसी रीज़न की वजह से कोर्ट जो है ये जजमेंट नहीं पास, मतलब ये ऑर्डर नहीं पास करेगी कि जो प्रॉपर्टी है अटैच कर लो, नहीं। कोर्ट को इस बात का पूरा ध्यान रखना है कि जो डिफेंडेंट है वो ऐसा इस वजह से कर रहे हैं क्योंकि उसका इंटेंशन ये है कि वो, अ, एग्जीक्यूशन में हिंड्रेंस क्रिएट करे। अगर डिफेंडेंट का ऐसा कोई इंटेंशन नहीं है कि एग्जीक्यूशन में बाधा डाले तो कोर्ट क्यों ही अटैच करेगी। तो ये कंसेप्ट पढ़ने के बाद ये मत समझना कि मतलब कोई केस चल रहा है तो उसके बाद जो प्लेंटिफ है, मतलब डिफेंडेंट जो है अपनी प्रॉपर्टी को, प्रॉपर्टी के साथ डील नहीं कर सकता, बिल्कुल कुछ भी कर सकता है, बेचे या फिर मतलब उसको किराए पे दे, जो मर्जी चाहे वो कर सकता है। लेकिन अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि ये इस इंटेंशन के साथ कर रहा है जिससे कि एग्जीक्यूशन में बाधा डाले, ठीक है, डिक्री के एग्जीक्यूशन में बाधा डाले, तो कोर्ट अटैच करेगी। वरना ऐसा नहीं है कि अगर किसी प्रॉपर्टी को लेकर सूट चल रहा है तो आप उस प्रॉपर्टी के साथ डीलिंग्स नहीं कर सकते। You can. Solanki traders के केस में कोर्ट ने ये कहा है कि ये जो अटैचमेंट का ऑर्डर है, इस पावर को कोर्ट को मैकेनिकली नहीं एक्सरसाइज करना चाहिए। सिर्फ ये देखकर एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए कि अरे ये तो अपनी प्रॉपर्टी बेच रहा है, चलो चलो ऑर्डर पास कर देते हैं अटैचमेंट का, प्रॉपर्टी को अटैच करो जजमेंट पास करने से नहीं नहीं, मैकेनिकली नहीं पास किया जाएगा।
कोर्ट को एकदम एक सॉलिड ग्राउंड मिलना चाहिए, कोर्ट को एकदम इंटेंशन पता चल जाना चाहिए कि डिफेंडेंट ऐसे कर क्यों रहा है। अगर इंटेंशन क्लियर नहीं है, है ना, ऐसा साफ साफ दिख नहीं रहा है कि प्लेंटिफ जो है एग्जीक्यूशन में बाधा डालना चाह रहा है, तो फिर कोई पॉइंट नहीं बनता कि कोर्ट जो है ऐसा ऑर्डर पास करे। प्रॉपर्टी को अटैच कैसे किया जाएगा? प्रॉपर्टी को सेम उसी तरीके से अटैच किया जाएगा जैसे कि एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री के टाइम पे अटैच किया जाता। अगर मान लो जो डिफेंडेंट है वहाँ पे वो एग्रीकल्चरिस्ट है, ठीक है, तो कोर्ट ऐसे सिचुएशन में उससे ये नहीं कहेगी, आ, मतलब क्या कहते हैं, जो भी उसका एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है उसके ना तो प्रोडक्शन की बात करेगी और ना ही तो उसके एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस को अटैच करेगी। ये जो कोर्ट का ऑर्डर है, है ना, अटैचमेंट का जजमेंट से पहले, तो इसके अगेंस्ट जो अपील भी फाइल किया जा सकता है और इसका रिवीजन भी हो सकता है। अब मान लो कोर्ट ने अटैचमेंट का ऑर्डर पास कर दिया, लेकिन बाद में कोर्ट को रियलाइज़ होता है कि ये जो ऑर्डर था गलत था, कोई रीजनेबल ग्राउंड था ही नहीं कि जिस पे ये ऑर्डर पास किया जाए, या फिर प्लेंटिफ ने कोर्ट को या डिफेंडेंट को डिसीव करने के इंटेंशन से किया, मतलब ऐसा कुछ भी रीज़न आ जाता है, ये पता चलता है कि ये जो ऑर्डर है ये गलत है, तो ऐसा सिचुएशन जो कोर्ट है प्लेंटिफ से कहेगी कि डिफेंडेंट को कंपनसेट करे, और कंपनसेशन का अमाउंट जो है फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा नहीं है, और वो डिपेंड करेगा कि मतलब किस तरीके की जो इंजरी है डिफेंडेंट को हुई है, उसकी उसकी रेपुटेशन किस तरीके से हार्म हुई है, etcetera etcetera. So Hare Krishna for now, thank you for watching this video.